हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर Vaibhav Srivastava के साथ। दोस्तों आज हम आपके साथ जुड़े हैं कोल इंडिया की एक सेशन, यानी कि जैसे आपको पता होगा कि आप ये रेगुलर क्लास चलने वाली है आपकी शाम में, डेली शाम में 3 बजे। और गाइज आपको बता दें कि आज हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर विथ ट्रिक। आपको बता दें कि लास्ट टाइम पे अगर हम, आ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठा के देखें तो वहाँ पर एक, आ, एक ऑर्गेनाइजेशन, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर पूछा गया है और इस बार भी कुछ ऐसा ही देखने को मिल सकता है। तो हमारा जो सिलेबस रहा है प्रीवियस पैटर्न के ऊपर बेस करके अगर हम पैटर्न की बात करें तो वो हम सारी चीज़ें हम अपडेट करने वाले हैं यहाँ पर। तो आ जाइए यार, और एक बारी क्लास को आपसे गुजारिश रहेगी क्लास को एक बारी शेयर कर दीजिएगा ताकि लोग जुड़ सकें हम लोगों के साथ। दोस्तों एक चीज़ और आज यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि आपका जो ये, आ, एम टी है, मैनेजमेंट ट्रेनिंग का, आ, ये जो रिक्रूटमेंट है, आपका ये डिफिकल्टी लेवल क्या होगा एक क्वेश्चंस के। तो अभी जैसा कि अभी हम लोग बात कर रहे थे, पता कर रहे थे, एक दो लोग थे, तो मैनेजमेंट ट्रेनिंग की बात करें तो ये बोला ये जा रहा है कि जो पैटर्न होगा, आपका जो लेवल होगा, ये किसका होने वाला है, ये क्लर्कल कैडर का लेवल होने वाला है। क्या होने वाला है, ये क्लर्क यानी कि जो इसका पैटर्न यानी कि जो डिफिकल्टी लेवल होगा ये क्लर्क लेवल का होगा। तो आप इसको उसी हिसाब से मैनेज करना है। आपको यहाँ पे क्लासेस पीओ, देखो पीओ एमटी ऐसे याद रखना है, पीओ लेवल की क्लासेस होंगी। तो आपको यहाँ पर आपको, क्योंकि थोड़ा सा डिफर है नॉर्मल एग्जाम से, थोड़ा सा डिफर होगा इसका एग्जाम, क्योंकि आपको इसमें पेपर 1 पेपर 2 देखने को मिलेंगे। पेपर 1 में 100 क्वेश्चन, 25, 25, 25 का मार्क्स होगा आपका, रीजनिंग इंग्लिश मैथ जीए, ठीक है। और, आ, पेपर 2 में आपके, आपके डोमेन से क्वेश्चन आएंगे, अगर आप एनवायरनमेंट से भरे हो, लीगल से भर रहे हो, या फिर आप किससे भर रहे हो तो एचआर से, तो आप एक बार ही देख सकते हो इसको, ठीक है। तो आते हैं यार, स्टार्ट करते हैं बिना लेट किए हुए। उससे पहले आपसे गुजारिश यही रहेगी कि भाई क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा आप सभी लोग, और जहां जहां आपकी रीच है आप एक बार क्लास को शेयर कर दीजिए। दोस्तों एक चीज़ और बता दें कि आज आपका एक कैंपेन चल रहा है, आ, बुक के ऊपर, और इस बुक में आपको बता दें कि कोई सा भी अड्डा का बुक, प्रिंटेड बुक, किसकी बात हो रही है, प्रिंटेड बुक की बात हो रही है। अगर अड्डा का कोई भी बुक ले रहे हो, प्रिंटेड बुक ले रहे हो, जो आपके घर पर कुरियर जाएगा, उसमें दोस्तों आप कोड लगा सकते हो Y307S code, और आपको मैक्सिमम डिस्काउंट ग्रैब होगा, और उसके ऊपर कोई शिपिंग चार्ज नहीं है, यानी कोई courier charge, extra charge, over burden, यानी कि जो बर्डन होगा एक्स्ट्रा बर्डन, वो आपको नहीं आए। पहले क्या होता था कि आपका अगर बुक लेते थे आप, प्रिंटेड बुक लेते थे, तो उस बुक के ऊपर आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट पे करना पड़ता था। अब ऐसा कुछ देखने को नहीं यहाँ मिल रहा है, ठीक है। आपको कोड याद रखना है Y307S code लगाना है और आप बुक के ऊपर ग्रैब कर सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट यार, ठीक है।
और ये आपके बैचेज हैं, जैसे पेपर वन, अगर आपको पेपर टू की तैयारी नहीं करनी है, मेरी बात ध्यान सुनना, अगर आपको पेपर टू की तैयारी नहीं करनी है कि वो आप पेपर टू आप अपने से प्रिपेयर हो, जो भी है एचआर हो, लीगल हो, तो आप पेपर वन की क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। आप इस कोड को लगा के वाई थ्री जीरो सेवन, यहां पर हम जीके और जीए हम आपसे अपडेट करने वाले हैं ये कोड लगा के, और आप रिकॉर्डेड बैच भी इनरोल करा सकते हो कुछ इसके साथ, ठीक है, वाई थ्री जीरो सेवन के साथ, एचआर और इसके लीगल में भी और एचआर में भी, दोनों में हम आपसे अवेलेबल होने वाले हैं, मिलने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। आते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों आज हम आपको क्या करेंगे, है तो एमसीक्यू, एमसीक्यू के साथ साथ हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ आपको उसका ट्रिक भी बताते चलेंगे और वो सारी चीजें याद होती जाएंगी। आपको जवाब देना है। पहला क्वेश्चन है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। यहां पे क्या है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। तो आपको बता दें इसका ट्रिक कैसे याद रखना है, मेरी बात समझना, इस ट्रिक को आगे भी अभी आपको यूज करना होगा, ध्यान से सुनते चलना, आपको याद हो जाएगा। ऐसे ऑर्गेनाइजेशन जो डब्ल्यू से स्टार्ट हो, डब्ल्यू मतलब वर्ल्ड, क्या हो, इससे क्या हो, स्टार्ट हो, डब्ल्यू से स्टार्ट हो, वर्ल्ड से स्टार्ट हो, और दोस्तों उनकी एंडिंग किससे हो, ओ, ओ मतलब ऑर्गेनाइजेशन, इससे क्या हो, इनकी एंडिंग हो। जैसे डब्ल्यू एम ओ, क्या बोलेंगे हम लोग, डब्ल्यू एम ओ, डब्ल्यू से स्टार्ट, ओ से एंडिंग, तो डब्ल्यू से स्टार्ट, ओ से एंडिंग। ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर कहां चला जाएगा, जिनेवा। कहां चला जाएगा, जिनेवा चलाएगा ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस के हेडक्वार्टर। ऐसे बहुत सारे संगठन के नाम आते हैं, लेकिन हर जगह एक एक्सेप्शन होता है ना, एक हर जगह एक एक्सेप्शन होते हैं। एक्सेप्शन कौन है, ठीक है, एक्सेप्शन की अगर हम बात करें तो एक्सेप्शन क्या है यहाँ पे, तो दोस्तों एक्सेप्शन आपका हो जाएगा क्या, तो आप समझना मेरी बात, डब्ल्यू टी ओ, क्या नाम है इसका, वर्ल्ड, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन। मेरी बात ध्यान से सुनते चलना, tourism organisation, W C O world, world customs organisation, customs organisation, customs organisation का हेडक्वार्टर हो जाएगा ब्रुसेल्स में, ठीक है, और वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर हो जाएगा मैड्रिड स्पेन में। कहां पर, मैड्रिड स्पेन में। इन दोनों को छोड़ के देखो, अब ये एक्सेप्शन है, यानी कि इसके नाम की स्टार्टिंग में भी डब्ल्यू लगा है, मेरी बात समझना, और इसके लास्ट में ओ लगा है, ओ से मतलब ऑर्गेनाइजेशन यानी एंडिंग, डब्ल्यू से स्टार्टिंग, ओ से एंडिंग। हेडक्वार्टर जिनेवा जाना चाहिए, लेकिन यही दो अपवाद हैं, बाकी के सबको पकड़ के आप कहां रख सकते हो, जिनेवा में। जैसे W M O, W I P O, कौन कौन से, W M O world meteorological organisation, W I P O world intellectual property organisation, W H O world health organisation. W से स्टार्ट, ओ से एंडिंग, डब्ल्यू से स्टार्ट, ओ से एंडिंग, ठीक है। सबका हेडक्वार्टर कहां जाएगा, जिनेवा। और एक और नाम आएगा आपका जो होगा world trade organisation, W T O, world trade organisation. ये देखो, ये भी टी ओ है, ये से टी से हो जाएगा टूरिज्म, यहां पे टी से हो जाएगा टूरिज्म, लेकिन यहां से हो जाएगा ट्रेड। इन सब का हेडक्वार्टर कहां जाएगा? जिनेवा। लेकिन किसका नहीं जाएगा? तो इन दोनों का। तो यहां पे क्वेश्चन क्या है? World meteorological organisation headquarter Geneva. आंख बंद करके answer C is the correct answer. देखो आप अभी ट्रिक को एक बारी दो बारी देखो, तीसरी बारी आप खुद ब खुद जवाब ना देने लगे तो बताना, ठीक है। आगे की ओर मूव करते हैं। बोलो इतना क्लियर है आपको? ये पहला पॉइंट क्लियर है। ऐसे संगठन जिनके नाम, जो नाम, जो जिनका नाम स्टार्ट हो रहा है किससे? डब्ल्यू से, और इन किससे हो रहा है? ऑर्गेनाइजेशन यानी कि ओ से। दोस्तों ऐसे ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहां चला जाएगा? जिनेवा। कहां पे जाएगा? जिनेवा। ये याद रखना आप लोगों ने, डब्ल्यू से स्टार्ट ओ से एंडिंग। लेकिन एक्सेप्शन दो है, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू से स्टार्ट ओ से एंडिंग है, लेकिन हेडक्वार्टर इसका मैड्रिड स्पेन में जाएगा। और एक है W C O world customs organisation, इसका हेडक्वार्टर कहां जाएगा? तो आपको ब्रुसेल्स बेल्जियम। इन दोनों को हटा के सबका हेडक्वार्टर जिनेवा जाएगा। बोलो क्लियर है? अगला क्वेश्चन, अब फिर से नया ट्रिक देखो। अभी जो जो ट्रिक पढ़ रहे हो, अगर आप पेपर और पेन रखे हो तो आप इसको सेव कर लो या फिर इस वीडियो को लाइक कर लेना, आपके लाइक वीडियो में पड़ा रहेगा। और अगर आपके पास पेपर पेन है तो लेके बैठ जाओ, थोड़ा सा दो मिनट टाइम लगेगा, शिद्दत से आप याद कर लोगे, आपसे कोई भी क्वेश्चन यहां से फंसेगा नहीं। कोई भी जवाब दो। Where is the headquarter of UNIDO? UNIDO का हेडक्वार्टर कहां है? अन्नू, तनिषा, दक्ष, आप सब लोग जवाब दो। इशू क्या होगा? अब देखो इसको, इसका ट्रिक क्या है, हम आपको जानबूझ के ऐसे क्लास करवा दे रहे हैं ताकि आपको ये सारी चीजें याद रहें। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं, अपडेट रखना होगा आपको। Race, Reshma Baghel, okay Reshma ma'am good. अब इसका ट्रिक समझना बच्चे, ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस, ऐसे संगठन जिसके नाम में, मेरी बात समझना, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट शब्द जुड़ा हो, जिसके नाम में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट शब्द जुड़ा हो, जिसके नाम में पेट्रोलियम शब्द जुड़ा हो, या फिर जिसके नाम में एटॉमिक एनर्जी शब्द जुड़ा हो, मेरी बात समझना, ऐसा संगठन जिसके नाम में क्या जुड़ा हो, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट मेरे लाल, पहला पॉइंट, जिसके नाम में पेट्रोलियम शब्द जुड़ा हो और जिसके नाम में एटॉमिक एनर्जी शब्द जुड़ा हो, ऐसे संगठन को आंख बंद करके इनको उठाना और लेके चले जाना। इसका हेडक्वार्टर कहां चला जाएगा? Vienna, Austria. ऑस्ट्रिया की कैपिटल क्या है? वियना है। तो वियना ऑस्ट्रिया लेके चले जाना। इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका पूरा नाम है United Nations, United Nations Industrial, Industrial Development Organisation, ठीक है, United Nations Industrial Development Organisation. क्या लगा है? Industrial development, headquarter Vienna Austria. Option B is the correct answer. बोलो क्या गलत था यहां पे, क्या गड़बड़ी थी? कुछ तो नहीं था। अब देखो आपको समझना, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि where is the headquarter of OPEC, organisation of petroleum exporting countries, petroleum शब्द लगा, हेडक्वार्टर वियना, ओपेक, याद याद रखिएगा।
ओपेक क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। Atomic energy, IAEA, international atomic energy agency, international atomic energy agency, IAEA headquarter Vienna Austria. बस आपको तीन चीजें याद रखनी है, मेरी बात समझना, तीन चीजें जिसमें इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, बच्चे ध्यान से सुनना, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, पेट्रोलियम और एटॉमिक एनर्जी लगा हो, आंख बंद करके ठोक के चले आना, कहां पर? Vienna Austria। बोलो क्लियर है? जी हाँ रीना मैम, गुड। अगले क्वेश्चन को चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अब बताओ, लो इसका हेडक्वार्टर बताओ जल्दी जल्दी। आ गया क्वेश्चन। अब आपका, अब ऐसे ऐसे क्वेश्चन बीच बीच में आते रहेंगे। Where is the headquarter of OPEC? OPEC का हेडक्वार्टर कहां पर है? Well done, very very good. अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा, अभी अभी सुना है, जस्ट अभी तुरंत। ये क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन के बाद आना चाहिए था, तब आपसे पूछते, तब आप जवाब देते, क्या बनता। ठीक है, आई थिंक सबका आंसर होगा ओपेक। हमने आपको बताया था ऐसा संगठन जिसमें पेट्रोलियम वर्ड जुड़ा हो, हेडक्वार्टर कहां जाएगा? Vienna Austria. Nisha Bhagat, very good Nisha ma'am, and Reshma, super. It's correct answer is जी हाँ Reena, well done. Anu, very good, super. Unknown, unknown नाम भी यहां पे आ रहा है, ओके ग्रेट यार, बहुत अच्छी बात है। मुद्दा यह है कि हमें याद हो रहा है। आलोका, आलोका प्रसाद रौत्रिया, ओके सर, ठीक है, गुड। अब याद रखना आप लोग, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन, एमनेस्टी इंटरनेशनल हेडक्वार्टर। अब इसको कैसे, अब इसके साथ साथ देखो बहुत सारे संगठन के नाम हेडक्वार्टर याद हो जाएंगे आपके, ठीक है। अब कैसे याद कर सकते हो एमनेस्टी इंटरनेशनल? अगर आपके पास याद है तो फटाफट तो आंसर कर सकते हो, नहीं तो अभी तो गूगल भी करके दे दोगे आंसर। लेकिन मुद्दा हमारा एग्जाम में गूगल थोड़ी ना काम आएगा, हमारा खुद का दिमाग है जो गूगल की तरह काम करेगा। कैसे समझिएगा, इसका ट्रिक क्या है? तो हमारा ट्रिक हो जाएगा क्या, I am, I am, I am common man, common man कहां पर? In London. I am common man in कहां पर? लंदन में, ठीक है। I am common man in London. I से हो जाएगा यार I M O, international maritime organisation. सुनते चलना। और भाई जो नए दोस्त हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे ताकि आपको क्लासेस की सभी क्लासेस की नोटिफिकेशन मिलती रहे, ठीक है। आपको ध्यान रखना है। आई से हो जाएगा I M O, A M से हो जाएगा मेरे लाल एमनेस्टी इंटरनेशनल। क्या हो जाएगा? एमनेस्टी इंटरनेशनल, जिसके बारे में आप पढ़ रहे हो, एमनेस्टी इंटरनेशनल। कॉमन से हो जाएगा मेरे शेरों, मेरे चैंपियंस, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस, ऐसे याद रखना है, कॉमनवेल्थ ऑफ नेशंस या फिर कॉमनवेल्थ ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, यानी कि कॉमनवेल्थ शब्द जुड़ जाए, कॉमनवेल्थ ऑफ टेलीकम्युनिकेशन, टेलीकम्युनिकेशन ठीक है, ये आपको नाम आए, इन दोनों का नाम आए तो आपको याद रखना है इन सब का हेडक्वार्टर कहां चला जाएगा, लंदन। ठीक है, कॉमनवेल्थ कहीं भी नाम लग जाए लंदन हेडक्वार्टर रखना है। ठीक है, आईएस से हो जाएगा आईएमओ इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, एएम से हो जाएगा एमनेस्टी इंटरनेशनल, और कॉमनवेल्थ से सारे नाम जितने कॉमनवेल्थ से नाम जुड़ेंगे सब, और सबका हेडक्वार्टर कहां जाएगा, लंदन में। कहां पर जाएगा बोलो, London is the correct answer. Class की टाइमिंग बच्चे, हीना मैम आपका तीन बजे होगा डेली, कल भी आपकी क्लास की टाइमिंग तीन बजे होगी, आपको तीन बजे अवेलेबल होना है हीना मैम। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं, बोलो क्लियर है? I am common man in London, guys आपको याद ना, I am common man in London, तो ये चीजें ध्यान रखनी है आप लोगों ने। आई से IMO international maritime organisation, AM से हो जाएगा एमनेस्टी इंटरनेशनल, कॉमन से हो जाएगा Commonwealth of Nations, Commonwealth of telecommunication, और लंदन क्या हो जाएगा हेडक्वार्टर, तो लंदन आपका एमनेस्टी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर लंदन, सबका हेडक्वार्टर लंदन में है। नेक्स्ट पॉइंट, अगला क्वेश्चन बच्चे आईएलओ। देखो फिर से एक ट्रिक हमको अपडेट करना है यहाँ पे। अब देखो दो तीन ट्रिक है अभी अब तक हम लोग, डब्ल्यू से स्टार्ट ओ से एंडिंग, ठीक है। दूसरा क्या था, जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, एटॉमिक एनर्जी और पेट्रोलियम शब्द जुड़ा हो। तीसरा पॉइंट आपको याद रखना था, अभी हमने बताया क्या, I am common man in London, ठीक है। कल का भी टॉपिक अपडेट रहेगा अनु, आ, कल का टॉपिक बच्चे आपका रेगुलेटरी बॉडीज है अनु मैम, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। रेगुलेटरी बॉडीज मीन टू से कि आपको जो रेगुलेट करता है इंडिया में, जैसे एफएसएसएआई फूड सेफ्टी रेगुलेटर है, ठीक है, मनी मार्केट RBI है, एक एग्जांपल बता रहे हैं, ऐसे हम आपको सारा एक्सप्लेन करेंगे और आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, तो इसी से रिलेटेड टॉपिक डिस्कस कराएंगे। ओके अनु, हाँ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, देखो इसका हेडक्वार्टर सबको पता होगा, सब लोग आंसर देके चला जाएगा, लेकिन मेरी बात समझना, इसको ट्रिक से आपको याद रखना है मेरे बच्चे। ट्रिक क्या है, ऐसा संगठन जो आई से स्टार्ट हो, आई से स्टार्ट हो, जैसे इंटरनेशनल, जैसे इंटरनेशनल, याद है डब्ल्यू से स्टार्ट किए थे अभी हम लोग वहां पर, और ओ से एंड हो, ओ से एंड मतलब जैसे ऑर्गेनाइजेशन, ये बात पता है आपको, आई से स्टार्ट हो, ओ से एंड हो, ऐसे संगठन का हेडक्वार्टर कहां चला जाएगा, तो आपको याद रखना है जिनेवा में। कहां जाएगा बच्चे, जिनेवा में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में, याद रखना। अभी आप बोलोगे वैभव सर अभी आपने कुछ देर पहले भी बोला था सर कि डब्ल्यू से स्टार्ट हो, ओ से एंडिंग हो, हेडक्वार्टर जिनेवा, तो जी हां वही वाला चीज है, यहां से आई से भी स्टार्ट होगा और ओ से एंडिंग होगा, उसका भी जाएगा जिनेवा। लेकिन यहां पर भी अपवाद है, अपवाद मतलब एक्सेप्शन, यहां भी एक्सेप्शन है। क्या अभी अभी आपने पढ़ा था, और एक्सेप्शन क्या है, ये वाला, ये वाला, आई से स्टार्ट ओ से एंडिंग, लेकिन इसका हेडक्वार्टर तो कहां पर है, लंदन में, तो यहां पर वही एक्सेप्शन आप लिख लेना, क्या आई से स्टार्ट हो, ओ से एंडिंग हो, हेडक्वार्टर कहां जाना चाहिए, जिनेवा, लेकिन यहां पर है इंटरनेशनल मैरीटाइम, मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, आई से स्टार्ट ओ से एंडिंग। हेडक्वार्टर जिनेवा जाना चाहिए, लेकिन इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? लंदन में। बोलो क्लियर है ये चीज? ठीक है। और दोस्तों याद करें इसका हेडक्वार्टर कहां जाएगा? जिनेवा। किसका बात किया जा रहा है? आईएलओ। देखो अब कौन कौन से आईएलओ, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, आई से स्टार्ट ओ से एंडिंग, हेडक्वार्टर जिनेवा। क्लियर है ये? याद रखना दोस्तों, आपका जिनेवा हेडक्वार्टर जाएगा। बोलो, आई होप कि आपको आईएसओ इंटरनेशनल स्टैंडर्डाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन, आई से स्टार्टिंग ओ से एंडिंग, हेडक्वार्टर जिनेवा, आईएसओ आईएलओ। अपवाद नहीं, अपवाद, अप प प अपवाद, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसका जवाब दो। आपने पहले क्लास में, पहले ट्रिक में अपडेट कर रखा है इसको, जवाब दीजिएगा मेरे शेर, फटाफट जवाब दीजिएगा ताबड़तोड़ तरीके से। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर इनमें से कहां पर स्थित है मेरे लाल? फटाफट जवाब दीजिएगा। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर इनमें से कहां पर स्थित है? आपको प्रॉमिस है इस बात का कि आपका जो बैच आने वाला है इसमें मैक्सिमम चीजें आपका अपडेट हो जाएगी। स्टैटिक वाले पोर्शन को भी लेके आ रहे हैं और करंट, दो ही टॉपिक आपका सबसे ज्यादा पूछा जाएगा। करंट ज्यादा रहा है वेटेज, आपने हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी जब कराया था, पैटर्न बेस्ड क्वेश्चन कराया था, तो वो आपको उसमें देखा होगा। तो हम आपको सब कुछ कंप्लीट करा देंगे यहां पर, ये ध्यान रखना। नरेश बोल रहे हैं लंदन। नरेश लंदन कैसे होगा? लंदन कहां होगा? यहां पे क्वेश्चन क्या है, हमने आपको बताया था दो एक्सेप्शन बॉडी है, ठीक है, दो एक्सेप्शन बॉडी है। एक था डब्ल्यूटीओ जिसका नाम है क्या, टूरिज्म वाला, ठीक है, वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, और एक नाम था क्या, वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन। कस्टम्स किसकी बात कर रहे हैं? कस्टम्स की, ठीक है, बोलो कस्टम्स और टूरिज्म, ये दोनों आपको याद रखना है, ये दोनों आपके अपवाद थे। तो हमने आपको बताया था टूरिज्म वाला कहां चला जाएगा, मैड्रिड स्पेन में। कहां चला जाएगा? मैड्रिड स्पेन में। और कस्टम वाला कहां चला जाएगा? ब्रुसेल्स बेल्जियम में, ठीक है। तो आपको याद रखना है, टूरिज्म वाला है तो इसका हेडक्वार्टर कहां जाएगा, माफ कीजिएगा, इसका हेडक्वार्टर होगा नन। ऑप्शन क्या दिख रहा है? नन होगा। क्यों? क्योंकि मैड्रिड का तो ऑप्शन ही नहीं है ना, मैड्रिड का तो ऑप्शन ही नहीं है। आपको इसीलिए क्या टिक करना है, नन, स्पेन होना चाहिए। अच्छा प्रशांत, क्यों? तो मेरे को बताया होता, ठीक है।
चलो क्लियर है ये चीज, ये ध्यान रखना आप लोग को, ट्रिकी बना लो इसको। नेक्स्ट पॉइंट, अब देखो इसको तो आपको याद करना पड़ेगा। Where is the headquarter of Asian Infrastructure Investment Bank is based in which of the following cities. इसका आंसर क्या होगा? देखो ये आपको खुद से बताना पड़ेगा, इसका कोई ट्रिक नहीं है। आप दो तीन बॉडीज हैं ऐसे जो आपको, ठीक है, जो आपको आ, आपको याद रखना है। क्या है? Asian Infrastructure Investment Bank is based in which of the following cities. इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग में। कहां पर? बीजिंग, चाइना में। तो आपको ये याद रखना है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, ठीक है, ये आपको याद रखना, बीजिंग चाइना में इसका हेडक्वार्टर। इसका कोई ट्रिक नहीं है, ये आपको ऐसे ही याद रखना होगा, एक बार दो बार बोलोगे आप, पढ़ोगे, याद हो जाएगा, ठीक है। फिर आते हैं, अभी एक दो क्वेश्चन और आएंगे जिसमें कोई ट्रिक नहीं है, जैसे ये न्यू डेवलपमेंट बैंक। अब बात आती है New Development Bank is headquartered in which of the following countries. इनमें से किस कंट्री में है न्यू डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर? एनी आइडिया? एनडीबी का हेडक्वार्टर निम्नलिखित में से किस देश में है? और इसका भी हेडक्वार्टर, इसका भी आंसर क्या होगा? जवाब दीजिएगा फटाफट। जी हाँ अंजलि मैम, जी हाँ अंजलि मैम, उर्जित आर पटेल हैं इसमें एग्जैक्टली बच्चे, इसका जवाब दीजिएगा अंजलि। न्यू डेवलपमेंट बैंक, अभी इसका करंट, करंट का मुद्दा न्यूज क्या है कि अभी इंडिया, ऐसे याद रखना, गिफ्ट सिटी में, गिफ्ट सिटी गुजरात में, कहां पर? गुजरात में क्या हुआ है, ठीक है, गुजरात में क्या हुआ है? गिफ्ट सिटी गुजरात में पहला ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है या इंटरनेशनल फाइनेंशियल बॉडी है जिसने अपना रीजनल ऑफिस लगाया है। कहां पर? गिफ्ट सिटी गुजरात में। किसने? न्यू डेवलपमेंट बैंक ने। बेटू न्यू डेवलपमेंट बैंक में टोटल पांच बैंक हुआ करते थे, पांच, पांच कंट्रियां हुआ करती थी, ठीक है, प्लस, प्लस चार बॉडी, चार कंट्रियां और ऐड हो गई। टोटल कितने हो गए टोटल इसमें मेंबर? नौ। पांच कौन कौन से थे तो आपको हम बता देते हैं, ब्राजील, माफ कीजिएगा, Brazil, Russia, India, China, South Africa. ये आपको याद है, ये पांच बॉडीज थी, यानी पांच मेंबर थे इसके, ये पांचों मेंबर आपको याद रखना है, प्लस चार और ऐड हो गए, कौन? तो ब्रिक्स ब्यू, ऐसे याद रखना, ब्रिक्स ब्यू, ब्रिक्स ब्यू, क्या याद रखना है? ब्रिक्स ब्यू। बी से हो जाएगा बांग्लादेश, ई से हो जाएगा इजिप्ट, यू से हो जाएगा उरुग्वे, यू से हो जाएगा यूएई। तो आपको याद रखना ब्रिक्स ब्यू। टोटल कितने हो गए? निन्यानवे, सॉरी, टोटल कितने हो गए? नौ, ठीक है, टोटल कितने हो गए? नौ। तो आपको याद रखना है ये आपको ब्रिक्स ब्यू, ठीक है, और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? China. It's correct answer is option D. बोलो क्लियर है यार?
वैभव बिट्टो नहीं होता, बिट्टो नहीं होता, बेटू हमने बोला है, बिट्टो नहीं बेटू, बिट्टो नहीं बेटू। बेटू मतलब हम लोग के यहाँ क्या होता है वाराणसी में, बेटू में बाबू मतलब क्या, अपने से छोटे को प्यार से बोलते हैं। अब तो आज मैं बेटू का मतलब कहीं और मतलब निकलता है, कुछ लोग तो और प्यार से कहीं और कुछ बोलते हैं, ठीक है। एनीवे समझना मेरी बात, भावनाओं को समझो, बातों में क्या ही रखा है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट मूव करते हैं यार। अगला question, Asian Development Bank. Guys, Asian Development Bank is headquartered in which of the following countries? हाँ ही ना, ठीक है, फटाफट जवाब दो। एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी, दोस्तों इसके बारे में आपको याद रखना है। तो आपको ऐसे आता है उन्नीस सौ छियासठ में, उन्नीस सौ छियासठ में 1966 में एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना करवाई गई थी, ठीक है। अभी टोटल कितनी कंट्रियां मेंबर हैं? 68 कंट्रियां इसके मेंबर हैं। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? मनीला। कहां पर हेडक्वार्टर है? मनीला, फिलीपींस। कहां पर है? फिलीपींस, मनीला, फिलीपींस, फिलीपींस आपका ऑप्शन बी है, ठीक है। सुनते चलना, याद रहेगा, एक बार आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही याद करने के लिए। और इसके हेड कौन है? मसासुगु, ऐसे आतना, Masatsugu Asakawa, Masatsugu Asakawa, he is the head of किसके? एशियन डेवलपमेंट बैंक के। किसके? एशियन डेवलपमेंट बैंक के। तो इसका headquarter Philippines, Manila, Manila Philippines में है। बोलो क्लियर है यार? क्लियर है? अगला क्वेश्चन, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। दोस्तों याद रखना, पैसे से ले देखिए दो बॉडीज आएंगी वर्ल्ड लेवल पे जिसका नाम हाईलाइट है, और इन दोनों का हेडक्वार्टर कहां जाएगा? वॉशिंगटन डीसी में। एक ये हुआ और एक हुआ आपका वर्ल्ड बैंक, ठीक है, वर्ल्ड बैंक। ये दोनों की बात करें, इन दोनों का हेडक्वार्टर कहां जाएगा? वॉशिंगटन डीसी में। क्लियर है यार? वॉशिंगटन डीसी किसका? आईएमएफ। आईएमएफ का पूरा नाम है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। ये 1944 में आया था ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशन पर, ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशन पर लाया गया था। कौन? वर्ल्ड, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों, ठीक है। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों को क्या कहा जाता है? ट्विन सिस्टर। क्या कहा जाता है इनको? ट्विन सिस्टर के नाम से जाना जाता है इन दोनों को। ये आपको याद रखना है। किसको? वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों को। ये ध्यान रखना आप लोगों ने, ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। Washington DC is the headquarter of किसका? आईएमएफ का। आईएमएफ के हेड कौन है?
आईएमएफ के हेड कौन है? तो दोस्तों आपको याद रखना क्रिस्टलीना, ऐसे याद रखना Kristalina Georgieva, Kristalina Georgieva. Okay, World Bank के कौन है? डेविड मालपास। कौन है? डेविड मालपास। तो आपको याद रखना option A is the correct answer. इतनी बातें आपको याद रखनी है, भूलना नहीं है आपका। नहीं नहीं नहीं, नहीं Prashant, world IMF World Bank का पार्ट नहीं है बेटा, आपको याद ना आईएमएफ वर्ल्ड बैंक का पार्ट नहीं, गड़बड़ मत करके आना। वर्ल्ड बैंक में पांच बॉडी है, IBRD, IDA, IFC, MIGAR and ICSID, ये पांच नाम आते हैं। आईएमएफ अलग बॉडी है, ठीक है। इनको इन ये दोनों एक ही कॉन्फ्रेंस के रिकमेंडेशन पे लाए गए थे, इसलिए इनको ट्विन सिस्टर कहा जाता है, जुड़वा बहन कहा जाता है। दोनों एक ही नाम मत लेना आपको कभी। अगला क्वेश्चन, अब इसका जवाब दीजिएगा। World Bank, World Bank is located in which of the following cities? इनमें से किस सिटी में वर्ल्ड बैंक लोकेटेड है? फटाफट जवाब दीजिएगा। Dubai, Washington DC, Muscat, Paris या none of the none of these. Anyone? World Bank is located in which of the following cities? IMF economist. अभी हट गई अंजलि, अभी हट गई वो, ठीक है। और its correct answer is Washington DC. अभी आपने जस्ट अभी अभी आप आपने पढ़ा है एग्जैक्टली यार, keep it up, well done दोस्तों, लगे रहिए। सुरेश भाई बहुत अच्छे, रीना मैम, हीना, रीना हीना, वाओ, रीना हीना, प्रीति, रेशमा, अपूर्वा, नरेश भाई, ऋषभ सर, वेल डन जय, बहुत अच्छे, निशा सुपर, बहुत अच्छे। अगला question, United Nations Organization is headquartered in which of the following cities? United Nations, आप समझना इसको ट्रिक से आप ऐसे याद कर सकते हो, याद करने को तो ऐसे भी याद रख सकते हो, छोटा सा ही है, लेकिन बट फिर भी आपको याद करना है, ऐसे ध्यान रखना। न्यूयॉर्क, ऐसे आते हैं, न्यूयॉर्क के यूएन में, न्यूयॉर्क के यूएन के, न्यूयॉर्क के यूएन के यूएनडीपी में, यूएनडीपी में चाइल्ड इमरजेंसी है। क्या है? चाइल्ड इमरजेंसी है, चाइल्ड इमरजेंसी है। न्यूयॉर्क के यूएन के, न्यूयॉर्क या फिर न्यूयॉर्क वाले यूएन में, ऐसे याद रखना है, क्या है? यूएनडीपी में चाइल्ड इमरजेंसी है। इसको ट्रिक से याद रख लो, इसको स्टेटमेंट आपको बनाना है, कैसे बनाना है वो आप जानो। तो न्यूयॉर्क हेडक्वार्टर हो गया, United Nations, United Nation Development Programme और यूनिसेफ, किसका? यूनिसेफ, इन सब का हेडक्वार्टर कहां चला जाएगा? न्यूयॉर्क में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option A is the correct answer, United Nations. अब बच्चे आपको यहां पे ध्यान से सुनना है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर 1945, यानी 24 अक्टूबर 1945 में यूनाइटेड नेशंस की स्थापना करवाई गई थी। किसकी कराई गई थी? यूनाइटेड नेशंस की स्थापना कराई गई थी, ठीक है।
ठीक है, और आपको याद यहीं से लेना है, कहीं और से नहीं है। ठीक है, आपको याद रखना है 24 अक्टूबर को, हर साल 24 अक्टूबर को यूएन डे के तौर पर ऑब्जर्व करवाया जाता है। हर साल 24 अक्टूबर के दिन यूएन डे के तौर पर ऑब्जर्व करवाया जाता है, यह भी आपको याद रखना है। बोलो, देखो चिल्ड्रन इमरजेंसी से यूनिसेफ हो जाएगा, न्यूयॉर्क भाई जहां पे इसका हेडक्वार्टर है, United Nations, United Nations Development Programme. Very good, super Naruto sir, well done यार, कीप इट अप। आपको याद रखना इतना चीज। नेक्स्ट पॉइंट, लो भैया इसका जवाब दे दो, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? जवाब दो, अभी अभी जस्ट तुरंत पढ़ा आप लोगों ने, तुरंत, तुरंत मतलब तुरंत। और भाई क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा आप सभी लोग, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। और जो क्लास यहां पर पढ़ रहे हो यहां पर, और जो पेड बैच में पढ़ोगे तो पेड बैच के बाद तो आपको ऐसा कॉन्फिडेंस आएगा ना कि यार कोई सा भी मॉक आए, कैसा भी क्वेश्चन आए, आप आसानी से अटेम्प्ट कर ले जाओगे। करंट अफेयर है, अभी करंट अफेयर भी होगा, हम आपका करवाएंगे, पेड बैच में अलग से ही करंट अफेयर चलेगा। और एग्जैक्टली यार it's correct answer is New York. इसका आंसर क्या होगा? Option C, New York is the correct. देखो ये हुआ ना, अब आपका कौन, मतलब कौन कह सकता है, कहते हैं ना कोई माई कलाल एक नंबर का क्वेश्चन गलत नहीं कर सकता अगर इस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से हेडक्वार्टर आ गया तो। Well done guys, keep it up, दिल खुश हो जाता आप लोगों का कमेंट देख के। ये हुआ ना। अगला क्वेश्चन, ये भी जवाब दे ही दो, ये तो आप जवाब दे ही दो, डब्ल्यू से स्टार्ट है और ओ से एंडिंग है, तो भैया कहां चला जाएगा बताओ, कहां चला जाएगा इसका हेडक्वार्टर? और ऑप्शन को देख के करना। आ, त्रिवेणी, आ, त्रिवेणी हुआंग एंड रेशमा, रेशमा बघेल मैम, बेटा पीडीएफ की जो पे, आ, सॉरी पेड बैच की जो टाइमिंग है हमारी, वो क्लास अभी स्टार्ट होगी आपकी 26 जुलाई से। कब से स्टार्ट होगी? 26 जुलाई से, ठीक है। अरे बैंकिंग अवेयरनेस नहीं आता जय, इसमें बैंकिंग कहां आ जाएगा कोल इंडिया में, है? आप बैंकिंग पढ़ना है शाम में 5 बजे ज्वाइन करो, शाम के 5 बजे वाली क्लास को ज्वाइन करो बैंकिंग अवेयरनेस के लिए, 5 पीएम वाली क्लास को ज्वाइन करो डेली। और दोस्तों इट्स करेक्ट आंसर इज यहां पे होगा नन। क्यों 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 क्यों? क्योंकि भैया ऑप्शन दिया ही नहीं है ना। जिनेवा स्विट्जरलैंड होगा, डब्ल्यू से स्टार्ट ओ से ending, option E is the correct answer. ऐसे क्वेश्चन हमने जानबूझ के लगा रखे हैं ऑप्शन, ताकि आपको कंफ्यूजन हो, आप टिक करोगे क्या करोगे, तो ये तो पता होना चाहिए नन ऑफ दीज.
बोलो क्लियर है? कॉन्फिडेंस आ रहा है आपको, हाँ या ना? तो बेटू ये रहे आपके आज के यानी कि जो आ, ये आपका बैच है, आपका बैच हम आपको एक बारी आप देख सकते हो, इन सब के लिए आपको कोड है, आपको याद रखना वाई तीन सौ सात, ठीक है। ये आपका यहाँ पे जी है, यानी कि आपके भाई यानी मेरा की मेरा आपका ये कोड है, आप इनरोल करा सकते हो इस कोड के साथ और मैक्सिमम चीजें आपको जीए और जीएस जीके वाला यानी कि स्टैटिक और करंट वाले पोर्शन को कवर कर देंगे। इसका पेपर बहुत ज्यादा नहीं है, हलवा टाइप आने वाला है और हम लोग यहाँ पे अच्छे मार्क्स गेन करने वाले हैं इसके रिगार्डिंग। आपको बता दें दोस्तों आप कैसे इनरोल करा सकते हो। देखो कोल इंडिया का आपने फॉर्म जिन्होंने नहीं भरा पहले तो फटाफट फॉर्म फिल कर ले कोल इंडिया का, इसलिए हम बोल रहे हैं क्योंकि आप अगर आप फॉर्म फिल किए रहोगे तो मौका भी है, दस्तूर भी है, आपका बैकग्राउंड ऐसा है तो आप फॉर्म फिल करो, ठीक है। आप देख सकते हो, अरे यार ये क्या हो गया, रुकेगा यहां लिख देते हैं Adda247, आप इंटर करना, आपको कुछ ऐसे ओपन होके आएगा। Adda247 डालना, बस ऐसे ओपन होके आ जाएगा। आप नीचे जाना, कुछ इस तरह से ओपन होगा, नीचे जाना तो आपको ऐसे टैब दिखना शुरू हो जाएगा। देखो टैब यहाँ पे बैंक महापैक के नीचे कोल इंडिया का टैब है, कोल इंडिया के क्लिक करना। अब देखो आपका इसमें सारी चीजें पेपर वन के लिए आपका, अगर आपको पेपर टू पे देखो पेपर वन पेपर टू दो है तो आप कोई सा भी ज्वाइन कर सकते हो। पेपर वन के लिए आपको जाना है, आप पेपर वन में केवल केवल आपको रीजनिंग, इंग्लिश, मैथ और जीके और जीएस पढ़ना है, जीए पढ़ना है, तो आप इसको जाना है आप पेपर वन में और Y three zero seven code apply कर देना है। और अप्लाई करते ही क्या हो जाएगा, वन एट थ्री नाइन का आपको होने वाला है। ये बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है, एक आठ तीन नौ में आपको चारों सब्जेक्ट अवेलेबल होने वाले हैं अलग अलग, और जो क्लास में होगी उसका पीडीएफ भी आपको अवेलेबल होगा यार। और ये आपका लीगल और एचआर का है, तो आप लीगल वाला भी जो हमारे प्री और यानी कि पेपर वन पेपर टू लीगल वाले दोस्त हैं वो लीगल भी पढ़ सकते हैं, दोनों बैच दोनों क्लास पढ़ सकते हैं आप, बशर्ते आपको यहां पर पेपर वन भी मिलेगा पेपर टू भी मिलेगा। यहां पर आपको कोड लगाना है वाई थ्री जीरो सेवन और कोड ए हो जाएगा टू फाइव सेवन फाइव में आपका ये पूरा का पूरा हो जाएगा, ठीक है। ये आपका पूरा हो जाएगा, इसमें आपको लॉ भी अवेलेबल हो जाएगा पेपर टू, यानी कि दो प्रोफेशनल नॉलेज जो है वो भी आपको मिल जाएगा यहाँ पे। ऐसे एचआर में भी है, एचआर में भी आपको Y three zero seven code लगाना, आपको यहाँ पे ग्रैब हो जाएगा। कोड आपको याद रखना है वाई थ्री जीरो सेवन कोड, ये आपको याद रखना है। कोई सा भी प्रोडक्ट हो, अड्डा का कोई सा भी प्रोडक्ट हो, ठीक है, आप इस कोड को लगा के एनरोल करा सकते हो, चाहे बैंक हो, एसएससी हो, रेलवे हो, डिफेंस हो, डजेंट मैटर, कुछ भी, तो आपको ये कोड याद रखना मेरे भाई, ठीक है। दूसरा चीज, एक चीज और याद रखना, आज हमने आपको बताया कि आज क्या है, अड्डा के सभी यानी कि अड्डा के जितने भी प्रिंटेड बुक हैं इसके ऊपर आपको क्या मिल जाएगा, आपको मैक्सिमम ऑफ मिल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है, मैक्सिमम ऑफ हो रहा है। प्रिंटेड बुक पर आप एक्सप्लोर बुक पर जाना और यहां पर जाना, देखो आपको अगर बैंक सुप्रीम की बुक चाहिए या पूरा पूरा बैंकिंग की बुक चाहिए, आप यहां पर देख सकते हो सुप्रीम बुक किट, आप इसके ऊपर जाना। और इसके ऊपर सबसे बड़ी बात, आज के दिन आपका कोई एक्स्ट्रा हिडन चार्ज नहीं लगने वाला, यानी कोई आपको अलग से पे नहीं करना, कुरियर चार्ज, ये चार्ज, वो चार्ज। तो आपको कोड लगाना है Y three zero seven S, Y three zero seven आपको कोड लगा देना है एस, वाई तीन सौ सात एस। बुक और मॉक के ऊपर ये कोड लगाना है और आपको ये हो जाएगा बुक, और आपको प्रिंटेड बुक मिलेगा, याद रखिएगा कोड आपको याद ना ये वाला, ठीक है। आपको प्रिंटेड बुक आपके घर पर पहुंच जाएगा within seven days, seven days to ten days के अंदर। अगर ग्रामीण क्षेत्रों में थोड़ा टाइम लग सकता है दस दिन, अदरवाइज आपको ये बुक आपके घर पर पहुंच जाएगा, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, आप कोई सा बुक इस कोड के साथ इनरोल करा सकते हो, ठीक है, कोई सा भी बुक इस कोड के साथ आप इनरोल करा सकते हो। फिर से देख लो, Y three zero seven S code है ये। और आपका लाइव क्लासेस के लिए इनरोल कराना है, जो अभी इसके पहले लाइव बैच के लिए तीन सौ सात, ठीक है। तो थैंक यू दोस्तों, bye bye, take care, have a great day. आप सभी को धन्यवाद, अंजलि मैम बहुत बहुत धन्यवाद, प्रशांत बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सभी भी अपने में गुरु हो, क्योंकि आप अपने से भी सीखते हो कुछ, तो आप सभी को भी गुरु पूर्णिमा की हार्दिक बधाई और अभिनंदन। हम कल फिर से मिलेंगे शाम में तीन बजे, तब तक के लिए जो दोस्तों और नए दोस्त हैं जो है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। Love you to all, have a great day. Har Har Mahadev दोस्तों, राधे राधे।